महाराष्ट्र सरकार के मुखिया पर तंज कसते हुए भाजपा के प्रवक्ता निखिलआनंद ने हमला कर कहा है कि वहां अंधेरगर्दी है। उन्होंने यह भी कहा है कि अभिनेता सुशांत सिंह मामले में जिस तरह तथ्यों को मिटाया जा रहा है, वह दुर्भाग्यपूर्ण है। आगे उन्होंने सुशांत सिंह मामले में चरित्र हनन पर भी दुख व्यक्त किया।
महाराष्ट्र में जो अंधेरगर्दी है उसके चौपट राजा बने हुए हैं श्रीमान उद्धव ठाकरे जी। महाराष्ट्र में जिस तरीके की खुल्लम खुल्ला गुंडागर्दी है, सुशांत से जुड़े तमाम सबूतों और तथ्यों को मिटाया जा रहा है, वह दुर्भाग्यपूर्ण है। सामना में तीसरी मर्तबा लेख लिखकर सुशांत की मृत आत्मा का चरित्र हनन का घटिया प्रयास किया गया।
अफसोस जताते हुए उन्होंने जो कुछ और कहा, आइए सुनते हैं उनकी जुबानी।
महाराष्ट्र सरकार बिहार पुलिस पर प्रॉक्सी तरीके से केस करवा रही है और यही नहीं, सुप्रीम कोर्ट में महाराष्ट्र सरकार, कांग्रेस पार्टी, बॉलीवुड माफिया गिरोह तमाम लोग वकीलों के माध्यम से आरोपियों के पक्ष में मैदान में खुल्लम खुल्ला उतर गए हैं। ऐसे में यही लगता है कि महाराष्ट्र सरकार किसी न किसी खास व्यक्ति को बचाने में लगी है और तथ्यों और सबूतों से छेड़छाड़ किया जा रहा है। दिशा सालियान से जुड़े मामले में फाइल डिलीट हो गई थी, अब दो महीने बाद उसके कपड़े फोरेंसिक जांच के लिए भेजे जा रहे हैं। ऐसे में तो लगता है कि दाल पूरी तरह से काली है और सीबीआई और सुप्रीम कोर्ट से ही सिर्फ न्याय मिल सकता है। और शिवसेना जिस तरीके की हरकत कर रही है उससे लगता है कि इन लोगों को सारे कारनामे पता है। ऐसे में सीबीआई को चाहिए कि संजय राउत और आदित्य ठाकरे से पूछताछ करे, जरूरत हो तो नार्को एनालिसिस टेस्ट कराए। और कांग्रेस जिस तरीके से इसमें पार्टी बनके इन्वॉल्व हुई है आरोपियों के पक्ष में, तो अब राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को भी अपनी चुप्पी तोड़कर सफाई देनी चाहिए।
बहरहाल तनातनी के बीच बिहार सरकार और बिहार पुलिस महाराष्ट्र सरकार की प्रत्येक चाल पर नजर गड़ाई हुई है। Bureau report, SDF news, Patna.